अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome to my YouTube channel Learning with Xee। मैं आपके साथ virtualuniversity का course elementary English code ENG001 को डिस्कस कर रही हूँ। उसका लेक्चर नंबर वन है आज, Introduction To Journalistic Writing। सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ कि इंट्रोडक्शन में हम लोगों ने Journalistic Writing को पढ़ना है। Journalistic Writing किसको कहते हैं? Journalistic Writing कहते हैं आपकी जो सेल्फ़ राइटिंग होती है, जो आप किसी चीज़ से रिलेटेड अपना पॉइंट ऑफ व्यू शेयर करते हैं, अपनी सोच को, अपनी इमेजिनेशन को, अपनी थॉट्स को शेयर करते हैं अपनी राइटिंग में, उसको हम Journalistic Writing कहते हैं। इसकी एक प्रॉपर डेफिनेशन मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। It is a form of non fiction writing used to report news and factual events. तो यहाँ पे है कि you must be ready to learn from the first day of school. आप first day, very first day जब आपका स्कूल में होता है तो आप किन चीज़ों को आपको अपने माइंड में रखना चाहिए, याद रखना चाहिए, वो कौन सी चीज़ें हैं। सबसे पहली चीज़ तो ये है कि do well in your studies. अपनी स्टडीज़ में आपने इम्प्रूव करना है, अच्छे से आपने अपनी स्टडीज़ पे फोकस करना है, इंजॉय सेल्फ़ एक्सप्रेशन करना है, बिकम मोर सेल्फ रेलिवेंट, यानी कि आपने अपनी राइटिंग को कॉन्फिडेंट बनाना है, अपने आप को सेल्फ़ कॉन्फिडेंट बनाना है कि जो आप राइटिंग लिख रहे हैं, जो चीज़ आप पढ़ रहे हैं, उसकी आपको सबसे पहले तो अच्छी तरह से समझ आनी चाहिए। उसके बाद आपकी राइटिंग स्किल्स बहुत अच्छी होनी चाहिए, राइटिंग स्किल्स आपकी इम्प्रूव होनी चाहिए, सेल्फ़ कॉन्फिडेंस आपके अंदर होना चाहिए। उसके बाद है कि यहाँ पे अगर मैं आपसे बात करूँ फॉर एग्ज़ाम्पल शेक्सपियर की, शेक्सपियर की राइटिंग की अगर मैं आपसे बात करूँ कि शेक्सपियर जो हैं उनकी राइटिंग बहुत पहले से हमारे पास है, आ, मतलब हिस्ट्री में वो लिखी जाती है और अभी तक स्टिल वो हम लोग पढ़ रहे हैं अपनी बुक्स में, अपनी जो भी स्टडी से रिलेटेड चीज़ें हैं उसमें हम लोग शेक्सपियर की राइटिंग को पढ़ते हैं कि उसकी टोन कौन सी है, उसका राइटिंग स्टाइल कौन सा है। इसी तरह के बाकी और भी पोइट्स हैं जिनके बारे में हम लोग पढ़ते हैं। तो ये सारी जो चीज़ें हैं वो हमारी हिस्ट्री में पहले हो चुकी हैं और अब हम स्टिल अभी तक हम लोग इसको अपनी राइटिंग में यूज़ करते हैं और पढ़ते हैं। इसी तरह जैसे हम अपनी राइटिंग अपनी अगर बात करें तो हम अपनी राइटिंग जो भी लिखते हैं हम लोग उसको टाइम टू टाइम हम लोग स्टडी कर सकते हैं, काफ़ी टाइम बाद भी जाके हम लोग उसको स्टडी कर सकते हैं, अपनी राइटिंग स्किल्स को इम्प्रूव कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम सारे इस लेसन में देखेंगे कि कैसे हम लोगों ने अपनी राइटिंग को इम्प्रूव करना है, राइटिंग करने के लिए हमें कौन कौन से जो क्वालिटीज़ हैं वो अपनानी चाहिए, कौन सी चीज़ें हैं जो हम लोगों को आनी चाहिए राइटिंग से रिलेटेड। तो यहाँ पे है writing is practical. Writing practical है, हम लोग ऑब्वियस सी बात है कि राइटिंग जो है हम प्रैक्टिकल करेंगे जब हम राइट करना शुरू करेंगे, चाहे छोटी चीज़ से ही लेके हम लोग राइट करना स्टार्ट करेंगे तो ही हमारी राइटिंग जो है वो इम्प्रूव होगी। अब यहाँ पे बेसिकली उन्होंने बताया कि राइटिंग किस किस चीज़ में यूज़ की जाती है। सबसे पहले तो प्रैक्टिकल के लिए यूज़ की जाती है।
यहाँ पे उन्होंने जैसे लिखा हुआ है कि हम नोट्स बनाने के लिए, इंस्ट्रक्शंस देने के लिए, हम लोग नोट्स बनाने के लिए राइटिंग को यूज़ करते हैं। स्कूल में, कॉलेज में, यूनिवर्सिटीज़ में जॉब से रिलेटेड हम राइटिंग करते हैं। इसमें हम लोग क्या करते हैं, लेटर्स लिखते हैं, रिसर्च रिपोर्ट्स लिखते हैं, प्रपोजल्स लिखते हैं, जो भी रिलेटेड चीज़ें हैं, जॉब से रिलेटेड चीज़ें हैं, वो हम लोग राइटिंग, उसको हम राइटिंग में यूज़ करते हैं। स्टिमुलेटिंग में हम लोग यूज़ करते हैं, लॉजिकली कंसाइजली ऑर्गेनाइज़ करते हैं अपनी राइटिंग को। सोशल बेस पे भी हम लोग करते हैं राइटिंग को, लाइक हम लोग अपने फ्रेंड्स को thank you notes भेजते हैं, बजाय इसके कि हम उस पर अपने फ्रेंड को जो है वो लेटर के थ्रू एक अपना मैसेज कन्वे करें, हम उसे thank you का नोट भेजते हैं या कोई भी ऐसा नोट जो हम लोग इन्फॉर्मेशन अपनी शेयर करना चाह रहे हैं अपने फ्रेंड के साथ। उसके बाद है थेराप्यूटिक, उसमें है कि आप अपनी फीलिंग्स जो हैं, अपनी फीलिंग्स को शेयर नहीं कर सकते तो आप वो अपनी फीलिंग्स को लिख लेते हैं और लिख के आप दूसरे दूसरे के साथ शेयर कर सकते हैं। क्योंकि समटाइम्स ऐसा होता है कि आप अपनी फीलिंग्स जो आपके दिल में होती हैं वो आप किसी के साथ शेयर नहीं कर पाते हैं, तो आप उसके लिए भी कोई ऐसी राइटिंग करते हैं तो ताकि आप अपने नेक्स्ट पर्सन को, अपने जिसको आप ये फीलिंग्स शेयर करा करवाना चाह रहे हैं, आप उसको वो राइटिंग के ज़रिए करवा सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे है थिंग्स टू नो, आपको कौन सी चीज़ें जो हैं वो पता होनी चाहिए। तो सबसे पहले तो ये है कि आपकी writing is more than putting words on paper. यहाँ पे सिर्फ पेपर पे वर्ड्स, चंद वर्ड्स लिख देना वो राइटिंग नहीं है। आपकी जो कम्युनिकेशन स्किल्स हैं, आपकी जो थिंकिंग स्किल्स हैं, आपकी जो थॉट्स हैं, ये सारी चीज़ें जो हैं वो भी राइटिंग को जो है वो बेहतर बना सकती हैं, अच्छा बना सकती हैं। यहाँ पे सबसे पहले है राइटिंग वेल रिक्वायर। अब आपको कौन सी चीज़ें हैं राइटिंग के लिए, कौन सी चीज़ें आपको रिक्वायर हैं। क्लियर थिंकिंग, सबसे पहले तो है यहाँ पे क्लियर थिंकिंग। क्लियर थिंकिंग में क्या आता है कि आपने जो है वो क्लियरली तौर पे थिंक करना है। जो भी टॉपिक आप ले रहे हैं, जो भी चीज़ के बारे में आप सोच रहे हैं, आपने उसके बारे में क्लियरली हर चीज़ को सोचना है। उसके बाद आपने क्या करना है, सफिशिएंट टाइम, आपने टाइम जो है, अब यहाँ पे सफिशिएंट टाइम है सेकंड पे। सेकंड इसमें क्या है कि हम समटाइम्स ऐसा होता है कि हमारे जो माइंड में है बहुत सारी स्टोरीज़ आ रही होती हैं, लेकिन हमें उसका जो है वो राइट करना नहीं आ रहा होता, उसका एक सीक्वेंस बनाना नहीं आ रहा होता, सेंटेंसेस बनाने नहीं आ रहे होते, तो हम लोग जो है हमें टाइम चाहिए उसके साथ, उसके लिए सफिशिएंट टाइम चाहिए हमें, तभी हम वो राइटिंग कर सकते हैं। कुछ बच्चे जो होते हैं वो वैसे ही राइटिंग स्किल्स उनकी अच्छी होती हैं तो वो फ़ौरन से जो भी उनके माइंड में आ रही होती हैं थॉट्स वो उसको राइटिंग के थ्रू लिख देते हैं, लेकिन कुछ बच्चों को एक सफिशिएंट टाइम चाहिए। तो उसके बाद है थर्ड पे आपकी रीडिंग। आप अगर अच्छा रीड करेंगे, कोई नॉवेल्स, कोई बुक्स वगैरह आप रीड करेंगे तो ही आप उनके थ्रू आप अपनी राइटिंग को भी इम्प्रूव कर सकते हैं। आप मीनिंगफुल टास्क, आप अपनी राइटिंग को you need meaningful. अब इसका ये बेसिकली मतलब है कि आपने अपनी राइटिंग को मीनिंगफुल बनाना है, ये नहीं कि आप जो लिख रहे हैं आपको समझ ही नहीं आ रही उसका मतलब क्या है, उसका पर्पस क्या है, तो इसको आपने मीनिंगफुल बनाना है। इंटरेस्ट, आपका जिस चीज़ में इंटरेस्ट है, कोई भी चीज़ हो सकती है वट आपने उसको इंटरेस्टिंग बनाना है, जो भी चीज़ आप राइट कर रहे हैं उसको आपने इंटरेस्टिंग बनाना है। प्रैक्टिस आपने प्रैक्टिस करनी है रिवाइज रिवाइज मीन्स कि आपने प्रूफ रीडिंग करनी है, जो भी चीज़ आप लिख रहे हैं उसको आपने रिवाइज़ करना है at the end of the paragraph ठीक है, उसके बाद है कि मेक it real आपने जो भी राइट करनी है आपको उसको रियल बनाना है। ये नहीं कि आपको फ़ेक फ़ेक लगे, जो ऑडियंस है, जो रीडर है, जो आपका पढ़ रहा है राइटिंग को, उसको ये फ़ेक लगे। सजेस्ट नोट टेकिंग आपने क्या करना है, एक नोट बना लेने हैं जो भी चीज़ जहाँ पे भी आप जा रहे हैं, यहाँ पे उन्होंने जैसे एग्जांपल दिया टेक नोट्स ऑन ट्रिप्स अगर आप ट्रिप पे जा रहे हैं आउटिंग पे जा रहे हैं तो वहाँ के आपने सारे नोट्स को लिख लेना है कि आपने वहाँ पे क्या क्या चीज़ें देखी थी, आपको वहाँ पे किस चीज़ को देख के अच्छा लगा, कौन सी चीज़ वहाँ पे सबसे बुरी थी। तो इस तरह की जो छोटी छोटी चीज़ें हैं जो आपके साथ खुद के <clears throat> अपना एक्सपीरियंस है, अपना जो इंसिडेंट आपके साथ हुआ होता है, वो चीज़ें आप बेटर वे में अपनी नोट्स बना सकते हैं, अपनी डायरी बना सकते हैं, एक पर्सनल डायरी जिसमें आप अपनी राइटिंग को इम्प्रूव कर सकते हैं। ब्रेन स्टॉर्म ब्रेन स्टॉर्म का मतलब है कि लिखने से पहले यानी कि सोचते हैं, आप क्लियरली थिंकिंग करते हैं, जो चीज़ आप लिखने लगे हैं उसके बारे में आप क्लियरली तौर पे सोचते हैं, थिंकिंग करते हैं कि हाँ इस टॉपिक से रिलेटेड ये भी बात है, ये भी बात है, ये भी बात है। उसके बाद आप सीक्वेंस बना के ऑर्गेनाइज़ करके सेंटेंसेस को उसके बाद आप राइट करते हैं। उसके बाद है इनकरेज कीपिंग अ जर्नल। अब इसमें क्या हम बेसिकली पढ़ ही यही रहे हैं Journalistic Writing, तो इसमें क्या हम लोग करते हैं, अब यहाँ पे उन्होंने जैसे दी है कि आपने एग्जांपल यहाँ पे दी है कि होम एंड स्कूल, आप यहाँ पे स्कूल और होम के बारे में लिख सकते हैं, आपको कौन सी चीज़ें होम में नहीं पसंद है, कौन सी चीज़ें आपको पसंद है। स्कूल में आप जाते हैं, आपके रास्ते में कौन सी एक्टिविटीज़ आपके साथ होती हैं, कौन से इंसिडेंट्स आपके साथ होते हैं, कौन से इंसिडेंट्स आपके घर में होते हैं, वो सारे इंसिडेंट का आप लोग सेंटेंसेस बना के एक पैराग्राफ लिख सकते हैं और अपनी राइटिंग को जो है वो इम्प्रूव कर सकते हैं। यूज़ गेम्स, यूज़ गेम्स के ज़रिए आप लोग जो हैं अपनी राइटिंग को, कुछ गेम्स ऐसी होती हैं जो आप लोगों को आपकी स्पीकिंग और राइटिंग को इम्प्रूव कर सकती हैं, तो वो आप यूज़ करें, वो आप खेलना शुरू करें। सजेस्ट मेकिंग लिस्ट, आपने लिस्ट बना लेनी है, कोई भी चीज़ आप कर रहे हैं, लाइक हम अगर ग्रोसरी करने जाते हैं बाहर तो हम एक लिस्ट बना लेते हैं, तो इस तरह के छोटे छोटे जो words होते हैं, english words जो होते हैं, उनके थ्रू भी हम लोग एक राइटिंग को अफेक्टिव बना सकते हैं। उसके बाद है इनकरेज कॉपिंग, इसमें भी वही सेम वही चीज़ है। उसके बाद नेक्स्ट आते हैं नीचे difference between speaking and writing. इसमें हम लोग क्या करने वाले हैं, डिफरेंस देखते हैं। स्पीकिंग का अलग एक डिफरेंस है और राइटिंग जो है वो एक अलग चीज़ है, ठीक है। स्पीकिंग तो ये है कि आप लोग जो चीज़ बोलते हैं, आप अपने फ्रेंड्स के साथ जो बोलते हैं, कुलीग्स के साथ जो बोलते हैं, वो आपकी इनफॉर्मल फॉर्मल दोनों वेज से हो सकती है। जो राइटिंग है वो आपको फॉर्मल वे में ही यूज़ करनी पड़ती है। आप इनफॉर्मली जैसे टेक्स्ट पे आप राइटिंग करते हैं वो कोई राइटिंग नहीं है, वो आपकी ऐसा कोई ये कह लें कि आप वो कोई इतना इम्पोर्टेंट नहीं है। आपको जो अपनी राइटिंग है, आप अपनी english इम्प्रूव करने के लिए जो राइटिंग करते हैं बेसिकली वो सबसे इम्पोर्टेंट और सही लैंग्वेज है।
तो इसमें क्या होता है कि स्पीच जो है, हमारी स्पीकिंग जो है, उसमें ये जो होती है वो अनप्लान्ड होती है। लाइक हम कोई भी वर्ड जो है वो सोच के नहीं बोल रहे होते। अभी जैसे मैं आपको समझाने के लिए कुछ वर्ड्स बोल रही हूँ या मैं मतलब कि कुछ भी बोल सकती हूँ, अपने फ्रेंड्स के साथ कुछ बोल सकती हूँ, अपनी मदर के साथ कुछ बोल सकती हूँ, तो वो अनप्लान्ड है। मुझे नहीं पता कि मैं क्या बोलने वाली हूँ, मैं अनप्लान्ड होके वो उनको अपना जो थिंकिंग है वो उनके साथ शेयर करूँगी। और जो राइटिंग है वो प्लान्ड होती है, हम ऑर्गेनाइज़ करते हैं हर सेंटेंसेस को, हम ग्रामर को सही तरह से यूज़ करते हैं, हम पंक्चुएशन वर्ड्स को सही तरह से यूज़ करते हैं। तो ये एक बेसिकली एक प्लान्ड टर्म है राइटिंग, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आप नीचे काफ़ी ज़्यादा इसके डिफरेंस देख सकते हैं, आप खुद से पढ़ना। मैं जस्ट आपको एक छोटा सा ओवरव्यू दे रही हूँ, ब्रीफ सा। तो यहाँ पे क्या होता है कि स्पीच में जो होता है, हम लोग क्या करते हैं लैंग्वेज में, लैंग्वेज जो है वो हर रीजन की अपनी अपनी होती है। सिंध वालों की अपनी है, और अगर हम पेशावर की बात करें उनकी लैंग्वेज अपनी है। हर एक रीजन की अपनी एक डिफरेंट लैंग्वेज होती है जिसके अकॉर्डिंग वो आपस में बात करते हैं। राइटिंग में क्या होता है कि हम ओवरऑल राइटिंग को लेके बात करते हैं। इंग्लिश एक ऐसी लैंग्वेज है जो हर जगह पे यूज़ होती है, हर बंदा उसको समझ सकता है। तो हम अपनी राइटिंग में जो है वो इंग्लिश को यूज़ करते हैं ताकि हम अपनी जो मैसेज है, जो बात हम करना चाह रहे हैं अपने रीडर से, अपने ऑडियंस से जो बात समझाना चाह रहे हैं, वो हम हर एक ओवरऑल बंदे को समझ आ जाए, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पर डिफरेंस देख सकते हैं, आपको इजीली समझ आएगा उसका डिफरेंस। उसके बाद लेक्चर नंबर टू पे आते हैं, Qualities of good writer. अब इसमें यहाँ पे जो है गुड राइटर क्या होता है, आपने गुड राइटिंग में अच्छी राइटिंग करना चाह रहे हैं तो आपको कौन सी क्वालिटीज़ आपके अंदर होनी चाहिए, उन सारी चीज़ों को हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो राइटिंग इज़ एन आर्ट. आप यहाँ पे देख सकते हैं कि राइटिंग जो है वो आर्ट है। अगर आपको राइटिंग नहीं आती, आपको ग्रामर यूज़ करनी नहीं आ रही, पंक्चुएशन यूज़ करनी नहीं आ रही, सेंटेंसेस को प्रॉपर वे में अरेंज करना नहीं आ रहा, तो आप जो है वो राइटिंग अच्छी नहीं कर सकते। तो क्या है, ये एक तरह की आर्ट ही है कि आपको जो है हर चीज़ अरेंजमेंट आनी चाहिए, आपको ग्रामर आनी चाहिए, पंक्चुएशन आनी चाहिए, फॉर्म ऑफ वर्ब आना चाहिए, सब्जेक्ट कहाँ पे यूज़ हो रहा है, नाउन कहाँ पे यूज़ हो रहा है, प्रपोजिशंस कहाँ पे यूज़ हो रही हैं, ये सारी चीज़ें आपको यूज़ करनी आनी चाहिए सही वे में। तो यहाँ पे वो क्या कह रहे हैं, इसके अलावा जो आपकी राइटिंग में आपका जो स्टाइल है, जो राइटिंग स्टाइल है, वो जो टोन है आपकी, आप थर्ड पर्सन नरेशन को यूज़ कर रहे हैं, फर्स्ट पर्सन नरेशन को यूज़ कर रहे हैं, कौन सी चीज़ है जो आप यूज़ कर रहे हैं वो आपको एग्जैक्टली यूज़ करनी आनी चाहिए। तो ये एक तरह की राइटिंग क्वालिटीज़ हैं जो हम लोग डिस्कस करेंगे। सबसे पहले तो यहाँ पे है आप आ, सबसे पहले यहाँ पे है कि आप सब आ, जो प्लेसेस, जो पीपल्स, जो इवेंट्स आप यूज़ कर रहे हैं, जो अपना इंटरेस्ट लिख रहे हैं, जो राइटिंग में यूज़ कर रहे हैं उन चीज़ों को, वो आपका जो है वो अच्छा होना चाहिए, वो एग्जैक्टली होना चाहिए कि नेक्स्ट पर्सन को आपकी जो बात है वो एग्जैक्टली समझ आनी चाहिए। And ability to write in a style which is easy to understand, easily आपको अंडरस्टैंड होनी चाहिए। ग्रामर, स्पेलिंग, पंक्चुएशन ये आपकी ठीक होनी चाहिए। जहाँ पे ये यूज़ होनी है, जिस पॉइंट पे ये यूज़ होनी है, वो एग्जैक्टली आपको पता होना चाहिए किधर यूज़ होनी है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो आपकी गुड राइटिंग में इम्प्रूव करने के लिए एक तरह का है कि आप किस तरह से अपनी राइटिंग को गुड कर सकते हैं, अच्छा बना सकते हैं, इम्प्रूव कर सकते हैं। अब ब्रॉड रेंज ऑफ नॉलेज, आपके पास बहुत ज़्यादा नॉलेज होनी चाहिए एक टॉपिक जिसके बारे में, फॉर एग्ज़ाम्पल अगर मैं टेबल की बात करूँ, मैं टेबल के बारे में कुछ लिखना चाह रही हूँ इंपॉर्टेंट, या फिर कोई ऐसी चीज़, कोई स्पेसिफिक चीज़ मैं नेक्स्ट पर्सन के साथ, ऑडियंस के साथ मैं शेयर करना चाह रही हूँ, तो मुझे टेबल के ए टू ज़ी मुझे सारा नॉलेज होना चाहिए कि टेबल कौन बनाता है, कहाँ से बन के आती है और उसकी साइज़ क्या है, उसका मतलब कि लेंथ कितनी है, उस पर क्या चीज़ हो सकती है, उसका पर्पस क्या, मुझे एवरीथिंग, ऑल एंड एवरीथिंग मुझे ना उसकी नॉलेज होनी चाहिए। जो भी टॉपिक आप यूज़ किया है, जो भी टॉपिक से रिलेटेड आप ऑडियंस को अपना लिख रहे हैं, राइट कर रहे हैं। उसके बाद ग्रामर है, ग्रामर आपकी बिल्कुल ठीक होनी चाहिए, करेक्ट ग्रामर, राइट, जो भी चीज़, जो भी सेंटेंसेस, जो भी वर्ड्स आप लिख रहे हैं वो आपके क्लियर होने चाहिए, कोहेरेंट होने चाहिए, जो नेक्स्ट पर्सन को समझ भी आए और क्लियर हों, शॉर्ट हों, कंसाइज हों। तो उसके बाद है यहाँ पे a sense of ethics and accuracy. आपने एक्यूरेसी का ख्याल रखना है, जो भी सेंटेंस लिख रहे हैं वो बिल्कुल एक्यूरेट होने चाहिए, उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, कोई भी मिस्टेक नहीं होनी चाहिए, कोई भी फॉल्स फॉल्स चीज़ नहीं होनी चाहिए। उसके बाद यहाँ पे है कंसिडरेट। कंसिडरेट का मतलब ये है कि आपने जो अपने आ, हर चीज़ पे आपने गौर करना है, हर चीज़ को आपने अपने माइंड में रखना है कि ये सेंटेंस मैं अगर लिख रहा हूँ, ये वर्ड मैं यूज़ कर रहा हूँ तो इसका क्या मतलब है, ये इसके साथ सूट हो रहा है, ये इसके साथ यूज़ होना है या नहीं होना। हर चीज़ पे आपने इक्वली जो है वो अपनी थिंकिंग रखनी है। उसके बाद यहाँ पे है कि ड्रीम ड्रीम एंड रियलिटी, ये यहाँ पे नीचे जाके हम लोग ज़रा डिटेल में डिस्कस करेंगे। उसके बाद है परसुएशन। परसुएशन का क्या मतलब है कि आपने अपनी राइटिंग के थ्रू परसुएड करना है, नेक्स्ट पर्सन को कन्विंस करना है, ऐसे लॉजिक्स देनी है और ताकि जो ऑडियंस है वो आपका एग्री हो जाए आपकी बात से। उसके बाद है एबिलिटी टू एक्सप्रेस आइडियाज़, अपने एक्सप्रेस करने हैं अपने आइडियाज़ को क्लियर तौर पे। उसके बाद यहाँ पे क्रिएटिविटी है। क्रिएटिविटी आपको पता होनी चाहिए कि कौन से ऐसे स्ट्रॉन्ग सेंस ऑफ क्रिएटिविटी यहाँ पे वर्ड यूज़ हुआ है, कि किस तरह से आपने रीडर का जो इंटरेस्ट है वो अपनी क्रिएटिविटी के ज़रिए आपने इन्वॉल्व करना है अपनी राइटिंग में। उसके बाद है इंटरव्यूइंग स्किल। इसमें यह है कि आपका जो राइटर है उसके पास एक्सीलेंट इंटरव्यूइंग स्किल होने चाहिए, उसको पता होना चाहिए कि उसका जो सब्जेक्ट है उसको स्टार्ट कहाँ से लेना है, उसको एंड कहाँ से करना है, उसको मिड कहाँ क्या यूज़ करना है, तो ये सारी चीज़ें उसको पता होनी चाहिए। उसके बाद है लेक्चर नंबर थ्री है Qualities of good writers. इसमें क्या है qualities, be considerate for your readers. तो बी कंसिडरेट मैंने आपको बताया था कि हर चीज़ पे आपने गौर करना है, हर चीज़ पे आपने थिंक करना है कि क्या चीज़ आप कौन से सेंटेंसेस जो हैं वो कहाँ पे यूज़ कर रहे हैं। ऐसे नहीं कि वो बस जो समझ में आ रहा है आप प्रपोजिशंस बिल्कुल रॉन्ग कर रहे हैं, फॉल्स कर रहे हैं यूज़, आप सब्जेक्ट आपको पता नहीं है, ऑब्जेक्ट आपको पता नहीं है, आप इधर उधर करके सेंटेंसेस को लिख रहे हैं। इन्वेस्टिगेशन, जो भी चीज़ आप कर रहे हैं उसकी आपने इन्वेस्टिगेशन करनी है, अप्रोच करनी है कि ये जो बात मैंने की है उसकी वो बिल्कुल ठीक है या गलत है, वो आपने देखना है। अब मैं जो बात करी थी आपसे ड्रीम एंड रियलिटी की कि मैं आपको थोड़ा डीपली बताऊंगी, वो मैं इसकी बात करी थी कि ये थोड़ा नीचे जाके ना थोड़ा एक्सप्लेन किया हुआ है उसने ड्रीम एंड रियलिटी को। A good writer knows the communication reality. अब वो कह रहे हैं कि सबसे पहली लाइन में जो गुड राइटर होता है वो जानता है कि कम्युनिकेशन की रियलिटी क्या होती है। अब यहाँ पे उन्होंने तीन तरह के पॉइंट हमें चार सॉरी चार तरह के हमें पॉइंट बताए हैं। Social contact, dream and reality जहाँ पे आएगा आपने ये इन चार पॉइंट्स को डिस्कस करना है जो आपने याद रखने हैं। सोशल कॉन्टैक्ट, सबसे पहले सोशल कॉन्टैक्ट में क्या होता है कि हमारा जो कम्युनिकेट कम्युनिकेशन है दो पर्सनस का, यहाँ पे मैं एग्जांपल ले लेती हूँ, दो दो जो फ्रेंड्स हैं उनकी एग्जांपल ले लेती हूँ मैं। तो दो फ्रेंड्स का जो कम्युनिकेशन है वो आपस में इन टच होने चाहिए, उनको एक दूसरे की लैंग्वेज समझ आनी चाहिए, उनको एक दूसरे की बात समझ आनी चाहिए, तो उन दोनों का कम्युनिकेशन जो है वो आपस में इन टच होना चाहिए। उसके बाद सेकेंडली क्या है point, common medium. Common medium में हम लोग क्या करते हैं कि उनकी लैंग्वेज जो है वो सेम होनी चाहिए, जो शेयर कर रहे हैं वो आपस में लैंग्वेज जो बात शेयर कर रहे हैं उनको उनकी कम्युनिकेशन का मतलब आना चाहिए, उनका मीनिंग पता होना चाहिए। थर्ड पे है ट्रांसमिशन। ट्रांसमिशन का मतलब है कि जो आपने मैसेज कन्वे किया है, जो बात आपने समझाना चाहिए वो ठीक हो, क्लियर हो, ग्रामर मिस्टेक्स ना हो, पंक्चुएशन मिस्टेक्स ना हो, प्रेपोजिशंस मिस्टेक ना हो, ये सारी जो चीज़ें हैं वो आपकी क्लियर हों। अंडरस्टैंडिंग का मतलब ये है लास्ट पे कि मैसेज जो आपने रिसीव किया है, जो मैसेज आपने सेंड किया है वो आपका जो है वो अगले बंदे को जो है वो अंडरस्टैंड हुआ है, उसको समझ आया है या नहीं। तो ये यहाँ पे ड्रीम एंड रियलिटी में चार पॉइंट्स हैं जो आपने अच्छे तरीके से याद करने हैं। उसके बाद है परसुएसिव, अगेन वही कि आपने ऐसी स्ट्रॉन्ग words को यूज़ करना है, ऐसी अच्छे words को यूज़ करना है ताकि आपका जो नेक्स्ट पर्सन है वो आपकी रीजंस की बेस पे, एविडेंस की बेस पे, लॉजिक की बेस पे आपकी जो बात है, आपका जो राइटिंग स्टाइल है वो उसको इम्प्रेस हो के आपकी जो बात है वो एग्री करे आपकी बात के साथ। उसके बाद है लेक्चर नंबर फोर की तरफ आते हैं, Qualities of good writing. इसमें अगेन वही बात है, हर लेक्चर जो है वो गुड क्वालिटीज़ से ही रिलेटेड है। तो आपने एक ओवरऑल सा एक कॉन्सेप्ट ले लेना है कि हम अपनी जो गुड राइटिंग में क्वालिटीज़ कौन कौन सी यूज़ कर सकते हैं। अभी तक मैंने आपको बताया है कि आपने अपनी राइटिंग में जो है वो ग्रामर ठीक रखनी है, पंक्चुएशन ठीक रखनी है और जो है आपने कंसिडरेट रखनी है, कंसाइज रखनी है। तो ये सारी चीज़ें मैंने आपके साथ शेयर की हैं। अभी फोर लेक्चर में मैं आपके साथ क्या शेयर कर रही हूँ कि आप अपनी राइटिंग में डायरेक्ट रखनी है, जो भी चीज़ आप लिख रहे हैं, वट एवर आप कुछ भी राइट कर रहे हैं, किसी भी चीज़ से रिलेटेड आप राइट करें, आपने सेंटेंसेस को एक शॉर्ट शॉर्ट लिखना है, long long lengthy lengthy sentences नहीं लिखने, ताकि ऑडियंस जो होती है वो हर टाइप की होती है, किसी को अच्छे माइंड वाली भी होती है, बुरे माइंड वाली भी होती है। तो हम लोगों को हर एक इक्वल ऑडियंस को लेके चलना पड़ता है। तो हम लोगों ने उन सब का ध्यान रखते हुए शॉर्ट सेंटेंसेस को यूज़ करना होता है, डायरेक्ट बात को यूज़ करना होता है। इनडायरेक्टली कुछ भी आप अपनी राइटिंग में यूज़ नहीं किया करें, सिंपल यूज़ किया करें, लैंग्वेज को ब्रीफ यूज़ किया करें, विगोरियस यूज़ किया करें। विगोरियस का मतलब है यहाँ पे कि कंप्लीट तौर पे आप अपने सेंटेंसेस को यूज़ करें, इनकम्प्लीट हो के सेंटेंसेस को यूज़ नहीं करना। लूसिड, लूसिड का मतलब ये है कि आप लॉजिकल देनी है, लॉजिक के बेस पे कोई बात करनी है तो लॉजिक दे दे के उसकी जो है वो आपने शो करना है अपने सेंटेंसेस को। आप कुछ भी कम्युनिकेट कर रहे हैं अपने रीडर्स के साथ, आपने उसकी सक्सेस तभी है जब आप जो हैं वो अपना पर्पस शो करें, आप जो अपनी बात कन्वे करना चाह रहे हैं, जो मैसेज कन्वे करना चाह रहे हैं वो ऑडियंस को बिल्कुल एग्जैक्टली, बिल्कुल एक्यूरेटली उसको समझ आए कि आप कौन सा मैसेज जो है वो कन्वे करना चाह रहे हैं। तो to express a clear point, आपने जो भी सेंटेंसेस यूज़ करने हैं, बीच में घुमा फिरा के वही सेम बात आ रही है, बस आपने पॉइंट्स को याद रखना है। आप अगर हर लेक्चर में एक ही पॉइंट्स को याद करेंगे, एक ही पॉइंट को डिस्कस करेंगे तो आपका जो है ना पेपर मुझे लगता है कि अटैम्प्ट हो जाएगा। तो अगेन वही बात है कि to express a clear point, आपने जो भी यूज़ करना है सेंटेंसेस को उसको क्लियर तौर पे यूज़ करना है, क्लियर पॉइंट बना के उसको यूज़ करना है। इनकरेक्टली आपने कुछ भी नहीं लिखना ताकि नेक्स्ट पर्सन को जो है वो आपकी दो सेकंड्स में आपकी जो मैसेज है वो कन्वे हो जाए। To be tightly structured means, अब इसमें भी आप लोगों ने सेम वही चीज़ें हैं, grammatical and syntactical correct means, ये भी सेम वही है कि स्ट्रक्चर्ड पे फोकस करना है। जो थिंक आप कर रहे हैं वो आप लोगों ने स्ट्रक्चर्ड वे में एक थिंकिंग करनी है कि ऑर्गेनाइज वे में आपने सेंटेंसेस को लिखना है। तो उसके बाद है यहाँ पे टू बी सब्सटैंटिव।
टू बी सब्सटेंटिव का मतलब ये है कि आपने जो words यूज़ करने हैं, जो सेंटेंसेस यूज़ करने हैं, वो रियलिटी बेस्ड होने चाहिए, वो रियल होने चाहिए, वो फेक नहीं लिखने चाहिए। अगर आप किसी मैसेज को कन्वे कर रहे हैं, कोई परसुएसिव मैसेज है, तो आपने रियल words को यूज़ करना है, फेक words को यूज़ नहीं करना, लॉजिक words को यूज़ करना है, रियलिटी के words को यूज़ करना है। टू बी इंटरेस्टिंग, आपने अपनी राइटिंग को इंटरेस्टिंग बनाना है, फेक नहीं बनाना है। जो रीडर है, जो ऑडियंस है आपकी राइटिंग को पढ़े तो उसको आपका जो वर्क है वो इंटरेस्टिंग लगे। उसके बाद है क्लियर। अब यहाँ पे क्लियर का मीन्स ये है कि आपने अपनी, या सबसे पहले यहाँ पे लिखा हुआ है एक लाइन में, moreover the general characteristics of good writing are clarity, completeness, conciseness, creativity, consideration, correctness, credibility, courtesy and concreteness. Concreteness, ये सारे जो words हैं ना, ये सी से, आप इसको जो है वो सी का प्रिंसिपल ऑफ सी भी कह सकते हैं। जो ये सारे words जो हैं वो आप देख सकते हैं कि ये सी से स्टार्ट हो रहे हैं। आपने इनको याद रखना है कि आपने अपनी राइटिंग में जो है वो क्लैरिटी के सेंटेंसेस को यूज़ करना है, कंप्लीट सेंटेंसेस को यूज़ करना है, कंसाइज सेंटेंसेस को यूज़ करना है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वन बाय वन करके आपने याद रखनी है अपनी राइटिंग में। कुछ भी आप लिख रहे हैं, आप अपनी राइटिंग को जो है वो स्टार्ट कर सकते हैं एक छोटे तरीके से। आप अपने घर के जो आप घर में जो इन्वायरमेंट देखते हैं आप उसको अपनी डायरी पे लिख सकते हैं। आप स्कूल में जो इन्वायरमेंट देखते हैं आप उसको अपनी डायरी पे लिख के अपनी राइटिंग को इम्प्रूव कर सकते हैं। शॉर्ट सेंटेंसेस को यूज़ करके आप अपनी राइटिंग को इम्प्रूव कर सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे है बी क्लियर। क्लियरली तौर पे आपने हर मीनिंग आपको पता होना चाहिए कि आपका have a definite purpose of writing, आपको आपका राइटिंग का पर्पस पता होना चाहिए। क्लियर तौर पे आप जो कम्युनिकेट कर रहे हैं दूसरों के साथ, जो फ्रेंड्स के साथ, ऑडियंस के साथ, आपको क्लियरली उसका कम्युनिकेशन पर्पस पता होना चाहिए। Choose short familiar converse conversational words. Short words को अगेन वही बात कि मैंने आपको बताया कि शॉर्ट words को यूज़ करें, फैमिलियर words को यूज़ करें। तो इस तरह के words को आपने यूज़ करना है, इंक्लूड करनी है, एग्जांपल्स देनी है, विजुअल एड्स देनी है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे effective construct effective sentences and paragraphs. आप अपनी एक डेफिनेशन दे के, एक मैसेज दे के, जो ऑडियंस को आप कम्युनिकेट करना चाह रहे हैं मैसेज, वो दे के आप लास्ट पे अपनी एग्जांपल दे सकते हैं ताकि आपका जो मीनिंग है वो और तरह से प्रॉपर वे में कन्वे हो। Choose short familiar conversational words. अब यहाँ पे उन्होंने words दिए हैं कि हम यहाँ पे कौन से फैमिलियर words को यूज़ कर सकते हैं, ये सारे दिए हैं, आप यहाँ से देख के पढ़ सकते हैं। अच्छा, उसके बाद है construct effective sentences and paragraphs. तो आप जब सेंटेंसेस लिखते हैं, पैराग्राफ लिखते हैं, आपको आपके माइंड में पता होना चाहिए कि अगर आप सेंटेंस लिख रहे हैं तो उसकी लेंथ कितनी है, ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए, जो words आप यूज़ कर रहे हैं वो कितने words हैं। अगर आप पैराग्राफ लिख रहे हैं तो उसकी लेंथ कितनी रखनी है, सेंटेंसेस लिख रहे हैं उसमें आपको कितने words यूज़ कर रहे हैं, तो ये रेंज आपको पता होनी चाहिए। ये रेंज आपको यहाँ पे बताई भी है। यूनिटी, यूनिटी का मतलब है कि जो आपका सेंटेंसेस हैं वो एक दूसरे से रिलेट होना चाहिए, रिलेटेड होना चाहिए, उन दोनों, उन सब का आपस में रिलेशन होना चाहिए। एक आइडिया शो कर रहे हैं तो वो पूरा पैराग्राफ जो है वो एक आइडिया को लेकर ही चले। कोहेरेंस का मतलब है कि जो आप बात कन्वे कर रहे हैं, जो मैसेज आप ऑडियंस को देना चाह रहे हैं वो एग्जैक्टली तौर पे आपको आपके ऑडियंस को समझ आना चाहिए, अंडरस्टैंड होना चाहिए उसे। उसके बाद एम्फसाइजेस, एम्फसाइजेस आपने कौन सी चीज़ पे, कौन से words पे, कौन से सेंटेंसेस पे जो है आपने एम्फसाइज देना है, ज़ोर देना है, उसको हम एम्फसाइज कहते हैं। उसके बाद यहाँ पे नीचे आते हैं हम, include example, illustrations and other visual aids when desirable. तो इसमें हम लोगों ने सोर्स लिखा है, एग्जाम्पल्स लिख ली हैं, पिक्चर्स जो आपने राइटिंग की शेयर कर सकते हैं, जो चार्ट आप शेयर कर सकते हैं, हेडलाइन शेयर कर सकते हैं, वो सारी चीज़ें जो हैं वो आपकी एग्जाम्पल्स, इलस्ट्रेशंस, विजुअल एड्स और when desirable में आ जाएंगी। जो आपकी कलर है, जो टाइप है, कैपिटल है, इटैलिक्स है, कौन सा आप टोन यूज़ कर रहे हैं, राइटिंग स्टाइल कौन सी यूज़ कर रहे हैं, अंडरलाइन कर रहे हैं, कहाँ पे आप नंबर्स को यूज़ कर रहे हैं, वो सारी चीज़ें जो हैं वो आपकी विजुअल एड्स में आती हैं। उसके बाद लेक्चर नंबर फाइव पे आते हैं, Qualities of good writing. तो इसमें है बी कंप्लीट। आपने सेंटेंसेस जो यूज़ करने हैं, जो words यूज़ करने हैं वो कंप्लीट होने चाहिए, बिल्कुल ठीक होने चाहिए। उसके बाद है बी कंसाइज। आपने जो है वो ब्रीफ words को यूज़ करना है, छोटे words को यूज़ करना है, शॉर्ट words को यूज़ करना है और सेंटेंसेस भी आपके शॉर्ट होने चाहिए। बी क्रिएटिव, आपने क्रिएटिविटी को शो करना है अपनी राइटिंग में, जो आप अपने आइडियाज़ को शो करना है तो ताकि आपके नेक्स्ट पर्सन को आपकी क्रिएटिविटी भी नज़र आए और आपका मैसेज भी समझ में आ जाए। बी कंसनट्रेट, बी कंसनट्रेट का मतलब है कि आपने अपनी राइटिंग है उसके सेंटेंसेस पे गौर रखना है कि आप कौन से words और कौन से सेंटेंसेस यूज़ कर रहे हैं। बी करेक्ट, आपने अपनी ग्रामर को ठीक रखना है, punctuation, spelling, everything, each and everything. उसके बाद है be credible, be be credible. Credible का मतलब है कि आपने अपनी ऐसे words को यूज़ करना है ताकि आपको ख़ुद भी पता हो कि आपका जो नेक्स्ट पर्सन है वो इस words को जो है वो समझ सकता है या नहीं। तो आपने बी क्रेडिबल रखना है, यानी कि आप अपनी कोहेरेंट रखना है अपने words को। Concrete, be concrete, be concrete का मतलब है कि आपने वो ऐसे words को यूज़ करना है जो स्ट्रॉन्ग हों, जो अच्छे हों, जो गुड हों, आपकी नेक्स्ट पर्सन को इम्प्रेस करें आपके वो words, ठीक है। उसके बाद है लेक्चर नंबर सिक्स है The process of writing. तो press The process of writing में है इन्वेंशन है, कलेक्शन है, ऑर्गेनाइजेशन है, ड्राफ्टिंग है, रिवाइजिंग है एंड प्रूफ रीडिंग है। तो यहाँ पे मैं एक छोटा सा ओवरव्यू देती हूँ आपको।
सबसे पहले यहाँ इन्वेंशन। इन्वेंशन में क्या है कि हम लोग कोई भी वर्ड लिख रहे हैं, हम कोई सेंटेंसेस सोच रहे हैं, हम कोई पैराग्राफ के बारे में सोच रहे हैं, कोई भी एक टॉपिक है जिसके बारे में हम सोच रहे हैं। एक टाइम में हम डिफरेंट टॉपिक्स के बारे में तो नहीं सोच सकते, हम एक ही टॉपिक के बारे में डिफरेंट सेंटेंसेस को सोचते हैं, डिफरेंट words को सोचते हैं, उसको हम लोग इन्वेंशन में आता है। हम सिर्फ एक सोचने का प्रोसेस कर रहे हैं, वो सबसे पहले हमारा स्टार्ट होता है राइटिंग में। उसके बाद हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे सारे जो हैं वो उन्होंने लिखा हुआ है कि हम लोग किस तरह से सोच सकते हैं, explore the problem not the topic. सबसे पहले तो हमें टॉपिक सोचना है कि हम किस चीज़ के बारे में हम कितना जानते हैं, हमारी उससे रिलेटेड नॉलेज है, हम जो लिखने वाले हैं उसके बारे में हमें नॉलेज है, नो how है या नहीं है, ठीक है। उसके बाद हम लोग देखते हैं who is your reader, आपका रीडर कौन है, आपका पर्पस क्या है, who are you the writer, ठीक है। ये तीन चीज़ें हैं जो हम हमें एक होता है ना कि आप राइटिंग लिखने लगे हो, आप ये सब चीज़ें सोच के राइटिंग स्टार्ट कर सकते हो कि आपका रीडर कौन है, जो ये चीज़ पढ़ेगा, आपका ऑडियंस कौन है, आपके पर्पस क्या है, आप जो राइट कर रहे हो उसका मकसद क्या है, क्या मकसद है इसका लिखने का। उसके बाद है who are you, आप कौन हो और आप राइटर हो क्या हो, ठीक है, आप ये क्यों लिख रहे हो। उसके बाद यहाँ पे गोल्स आपके होते हैं, how can you achieve your purpose, आप कैसे अपना अचीव कर सकते हो purpose, can you make a plan, ये सारी चीज़ें जो हैं आप ब्रेनस्टॉर्मिंग करते हो, टॉक टू your reader, आप बात करते हो, आस्क your self questions, आप क्वेश्चंस करते हो अपने से, Journalistic क्वेश्चंस करते हो आप। ये सारी चीज़ें जो हैं आप सबसे पहले तो आप ब्रेनस्टॉर्मिंग करते हो, पहले से एक चीज़ को सोचते हो, टॉपिक से रिलेटेड नॉलेज लेते हो, अपने रीडर जो ऑडियंस है उसके साथ आप टॉक करते हो, कम्युनिकेशन करते हो, ठीक है। उसके बाद आप क्या करते हो, अपने आप से सवाल करते हो, उसके बाद आप स्टार्ट करते हो। जब आप स्टार्ट करते हो, write an outline, write the first draft, revise and polish, ठीक है। ये सारी चीज़ें जो हैं आपकी वो बेसिकली ये सब चीज़ें जो हैं बेसिकली आपके माइंड में हैं, जो इन्वेंशन है, आप अभी इन्वेंट कर रहे हो सेंटेंसेस को, आप अभी बना रहे हो सेंटेंसेस को, आप अभी words को इन्वेंट कर रहे हो, ग्रामर को इन्वेंट कर रहे हो, जो भी चीज़ें हैं अभी आपके माइंड में चल रही हैं, आपने लिखना स्टार्ट नहीं किया है, ठीक है। उसके बाद आप क्या करते हो, कलेक्ट, कलेक्शन। कलेक्शन में क्या करते हो आप, कलेक्ट करते हो इंफॉर्मेशन को, जो टॉपिक है उसके से रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन है उसको आप कलेक्ट करते हो, ठीक है, अपने माइंड में। उसके बाद क्या करते हो आप, ये सारे क्वेश्चंस हैं, आप इसको देख सकते हैं। लिस्टिंग, लिस्टिंग में क्या करते हो, आपने जो इन्फॉर्मेशन जो है वो ढूंढ ली है, नॉलेज आपको मिल गया है, इन्फॉर्मेशन मिल गई है, तो आप लिस्ट बना लेते हो, वन बाय वन करके एक सीक्वेंस बना लेते हो, उसको ऑर्गेनाइज कर लेते हो, ठीक है, एक स्ट्रक्चर बना लेते हो उस इंफॉर्मेशन का, फर्स्ट पे ये, सेकंड पे ये, थर्ड पे ये, फोर्थ पे ये, ठीक है, जैसे यहाँ पे आपको नज़र आ रहा होगा।
उसके बाद यहाँ पे क्लस्टरिंग है। क्लस्टरिंग ये है कि आप अपने माइंड में एक स्केच बना लेते हो। हॉलीडे है, हॉलीडे से रिलेटेड आप सारा मटेरियल जो है वो वन बाय वन करके टॉपिक्स के थ्रू इकट्ठा कर लेते हो, कलेक्ट कर लेते हो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे लेक्चर नंबर सेवन है, The process of writing two। इसमें क्या है कि लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस क्लासिफिकेशन, यहाँ पे हम लोग क्या देखेंगे। अब है ऑर्गेनाइजिंग। लिस्टिंग हमने बना ली, लिस्ट हमने बना ली, फिर उसके बाद हमने ऑर्गेनाइजिंग करनी है, ऑर्गेनाइज़ करना है मटेरियल को। जो इन्फॉर्मेशन हमने इन्वेंट किया है, जो इन्फॉर्मेशन हमने कलेक्ट किया है, लिस्ट किया है, उसको हमने फोर्थ पे ऑर्गेनाइज़ करना है, ठीक है। जैसे हमने लिस्टिंग बनाई थी वही बात कि आपने ऑर्गेनाइज़ कर लेना है उसे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे ड्राफ्टिंग, आपने जब अपना लिखना स्टार्ट करना है, आपने क्या करना है, give yourself ample time to work on your project. आपने लिखना स्टार्ट कर दिया, कंफर्टेबली आपने लिखना है, जो भी चीज़ आप लिख रहे हैं शॉर्ट वर्ड्स को यूज़ करना है, कंसाइज वर्ड को यूज़ करना है, जो भी सारे मैंने आपको प्रिंसिपल्स बताए थे, सीज बताए थे, वो आपने उसको माइंड में रखना है और वो आपने लिखना स्टार्ट कर दिया, ठीक है। अवॉइड डिस्ट्रैक्शंस, टेक ब्रेक्स। आप मतलब आप अगर ब्रेक ले लेके भी लिख रहे हैं तो it's okay, कोई मसला नहीं है। आप स्टार्ट में जो है वो ब्रेक लेके लिखेंगे, not a big deal, ठीक है। आपने स्टार्ट जो है वो ब्रेक लेके करना है। जो डिस्ट्रैक्ट कर रहे हैं आपको पर्सनस, कोई आपके पास बैठा हुआ है, उसको आपने अवॉइड करना है, ठीक है। उसके बाद रिवाइजिंग, आपने लिख लिया है, ड्राफ्ट कर लिया है, बना लिया है, जो थॉट्स आपने इन्वेंट की थी, जो वर्ड सेंटेंसेस आपने ऑर्गेनाइज़ किए थे, वो आपने अब रिवाइज़ करने हैं। Clear communication of ideas, organization of paper, paragraph structure, strong introduction and conclusion, ये सारी चीज़ें जो हैं अपने माइंड में रखनी है कि आपकी जो कम्युनिकेशन है, जो वर्ड्स आपने यूज़ किए हैं, जो सेंटेंसेस आपने यूज़ किए हैं, जो कम्युनिकेशन स्किल्स आपने यूज़ किए हैं, वो क्लियर होनी चाहिए। सेकेंडली आपका ऑर्गेनाइजेशन ऑफ पेपर, आपका जो पेपर है वो ऑर्गेनाइज्ड होना चाहिए। जो पैराग्राफ्स, जितने भी पैराग्राफ्स आपने यूज़ किए हैं वो ऑर्गेनाइज्ड होने चाहिए। थर्ड पे जो है पैराग्राफ स्ट्रक्चर, आपका जो पैराग्राफ स्ट्रक्चर है वो अच्छा होना चाहिए। फोर्थ पे स्ट्रॉन्ग इंट्रोडक्शन एंड कंक्लूजन, तो आ, सबसे पहले इंट्रोडक्शन जो है वो आपका स्ट्रॉन्ग होना चाहिए और एंड पे आपका कंक्लूजन जो है वो स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। उसके बाद है लास्ट पे प्रूफ रीडिंग। प्रूफ रीडिंग में हम लोग क्या करते हैं कि हम लोग एक दोबारा से एक रिवाइज़ कर लेते हैं सारे अपनी राइटिंग को। हम कोई मिस्टेक नहीं है, ग्रामर की mistake, spelling mistake, punctuation mistakes, again वही बात कि शॉर्ट सेंटेंसेस हैं, लेंथी सेंटेंसेस ना हो, कंक्रीट सेंटेंसेस ना हो, ये सारी चीज़ें जो हैं हम लोग अपनी राइटिंग में चेक कर लेते हैं प्रूफ रीडिंग के थ्रू। उसके बाद लेक्चर नंबर एट पे आते हैं ऑल अबाउट words. अब इसमें हम लोग वर्ड्स के बारे में पढ़ने वाले हैं। What are words made of.
क्या चीज़ जो है वो वर्ड बनाती है? The structure of words is called morphology. Morphology जो है वो वर्ड को इन्वेंट करती है, स्ट्रक्चर ऑफ words को बनाती है, ठीक है। मॉर्फीम, मॉर्फोलॉजी, सबसे पहले आपने मॉर्फोलॉजी की डेफिनेशन याद करनी है कि स्ट्रक्चर ऑफ words जो हैं वो मॉर्फोलॉजी होते हैं, ठीक है। उसके बाद मॉर्फोलॉजी में मॉर्फीम आता है। मॉर्फीम जो है वो स्मॉलेस्ट लिंग्विस्टिक यूनिट है that has semantic meaning, जिसका सेमेंटिक मीनिंग है। तो मॉर्फीम जो है इसमें दो तरह के मॉर्फीम भी होते हैं, सिक्स टाइप के मॉर्फीम्स भी होते हैं, डिफरेंट टाइप्स के मॉर्फीम्स होते हैं, ठीक है। अब वन मॉर्फीम है यहाँ पे फॉर एग्जांपल डॉग। अब इसमें कोई भी जो है वो टू मॉर्फीम नहीं है, थ्री मॉर्फीम नहीं है, ये अपना एक जो मीनिंग है वो कन्वे करता है। ये एक सिंगल वर्ड है, इसका कोई सफिक्स नहीं है, इसका कोई प्रीफिक्स नहीं है, ये अपना एक वर्ड है, एक बेस रूट वर्ड है, ठीक है। डॉग, इसके आगे कोई प्रीफिक्स कोई सफिक्स नहीं है, कोई भी मॉर्फीम्स और मॉर्फीम्स इसमें ऐड नहीं हुए, ठीक है। टू मॉर्फीम्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पे अगर हम डॉग के आगे एस लगा दें तो ये डॉग्स बन जाएगा, तो ये जो एस है वो सफिक्स है, ठीक है। तो ये जो है वो टू मॉर्फीम्स हो जाएंगे। मॉर्फीम्स मीन्स ये है कि आपका जो बेस वर्ड है उसको हम मॉर्फीम कहते हैं। उसमें जितने भी मॉर्फीम्स ऐड होते जाएंगे सफिक्सेस के तौर पे, उसको हम टू या थ्री या फोर या फाइव हम इस तरह से कंसीडर करेंगे उसे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे मॉर्फीम की टू टाइप्स हैं, free morpheme and bound morpheme. Free morpheme का मतलब है कि जो फ्री मॉर्फीम है वो स्टैंड अलोन करते हैं, यानी कि उनके साथ कोई भी प्रीफिक्स या सफिक्स ऐड नहीं होता, कोई भी इसका ज़्यादा करने के लिए एस या ई एस या कोई भी इस तरह का वर्ड यूज़ नहीं होता, वो अपना एक बेस रूट होते हैं, ठीक है, स्टैंड अलोन करते हैं। For example dog, elephant, child, इस तरह के और भी जो words हैं उनके आगे कोई भी हम प्रीफिक्सेस लगा के हम या सफिक्सेस लगा के हम कोई भी अपना वर्ड इन्वेंट नहीं कर सकते, वो अपने एक बेस वर्ड रूट होते हैं फ्री मॉर्फीम। अगर हम बाउंड मॉर्फीम की बात करें, जो हमारे प्रीफिक्सेस होते हैं, जो हमारे सफिक्सेस होते हैं, वो हमारे बाउंड मॉर्फीम में आते हैं और ये जो होते हैं वो this can not stand alone, ये स्टैंड अलोन नहीं कर सकते। आप जैसे देख सकते हैं कि फ्री मॉर्फीम डॉग है, तो डॉग अगर हम अकेला भी लिखें तो ये स्टैंड अलोन कर रहा है, हमें समझ आ रहा है कि डॉग क्या है, एलिफेंट क्या है, चाइल्ड क्या है। अगर हम बाउंड मॉर्फीम की बात करें तो यहाँ पे एग्जांपल आप देख सकते हैं, एस है, इश है, नेस है। तो ये सारी चीज़ें जो होती हैं अगर हम अकेले लिख देंगे सारी चीज़ें, एस अकेला लिख दें तो हमें समझ में नहीं आएगा कि मीनिंग क्या है इसका।
अगर हम इसके साथ डॉग लगाएंगे और एस लगाएंगे, फिर हम सफिक्स इसमें ऐड करेंगे तो हमें समझ में आएगा कि डॉग्स हैं। ठीक है, इसी तरह से यहाँ पे है how words are formed. तो कैसे बनते हैं वर्ड्स? प्रीफिक्सेस के थ्रू, सफिक्सेस के थ्रू, कंपाउंडिंग के थ्रू, इन सारी चीज़ों के थ्रू हमारे जो हैं वो वर्ड्स बनते हैं। हमारा जो नाउन है, वर्ब है, एडजेक्टिव है, एडवर्ब है, वो हमारा मीनिंग जो है वो चेंज कर देता है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे एक वर्ड दिया है डिसाइड। अब डिसाइड जो है वो हम नाउन में भी यूज़ कर सकते हैं, वर्ब में यूज़ कर सकते हैं, एडजेक्टिव में, हर एक का अपना एक मीनिंग होता है। हम इसमें डिफरेंट तरीके से डिसाइड को यूज़ कर सकते हैं। इसके आगे सफिक्सेस को ऐड करके हम लोग उसका मीनिंग जो है वो चेंज कर सकते हैं और प्रीफिक्सेस को भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे एग्जांपल्स हैं, आप यहाँ पे इसको पढ़ के इजीली समझ सकते हैं। जैसे ब्यूटी एक वर्ड है, ये बेस रूट वर्ड है, मॉर्फीम है, उसके आगे हम ब्यूटीफुल लगा देते हैं, टी फुल लगा देते हैं, तो ये जो है वो एक बाउंड मॉर्फीम लग बन जाता है। ब्यूटिशियन लगा लेते हैं, ब्यूटीफाई लगा लेते हैं, तो यहाँ पे सारे इन्होंने आ, कुछ एग्जांपल्स दी हैं जो आपको क्लियरली तौर पे समझ आ जाएंगी। प्रीफिक्सेस में क्या होता है कि हम लोगों का जो बेस वर्ड होता है उसके स्टार्ट पे जो हम वर्ड को यूज़ करते हैं, इन्वेंट करते हैं, उसको हम प्रीफिक्सेस कहते हैं। यहाँ पे मीनिंग भी हैं, एग्जांपल्स भी हैं। मैं आपके लिए एक अलग वीडियो बनाऊंगी प्रीफिक्सेस की, सफिक्सेस की, जिसमें आपको मैं डिटेल में ये सारी इन्फॉर्मेशन दूंगी, सारा जो है समझाने की कोशिश करूंगी प्रीफिक्सेस क्या होता है, सफिक्सेस क्या होता है। इसके नीचे ही अगर हम आते हैं तो हमें सफिक्सेस मिलता है। सफिक्सेस क्या होता है, जो हमारा बेस वर्ड होता है उसके आगे जो हम लोग जो बाद में हम लोग यूज़ करते हैं, बेस वर्ड के बाद में हम जो वर्ड इन्वेंट करते हैं उसको हम सफिक्स कहते हैं। प्रीफिक्स मैंने आपको बताया जो बेस वर्ड के पहले हम लोग बिगन में, स्टार्ट में हम लोग जो वर्ड्स यूज़ करते हैं, इन्वेंट करते हैं, उसको हम प्रीफिक्स कहते हैं, और जो बेस रूट के बाद में यूज़ करते हैं वो सफिक्स होता है। तो यहाँ पे मैं आपको और ज़्यादा डीपली डिफ़ाइन कर दूँगी। I hope कि आपको आज के मेरे सारे लेक्चर्स वन टू एट समझ में आए होंगे। आज के लिए इतना ही, अल्लाह हाफिज़। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और ऑल्सो शेयर करें।